MOVIE की शुरुआत 1941 से एक लेपेटाइट नाम के फार्मर से होती है। तभी कुछ नाजी सोल्जर को आते देख वो अपनी बेटी को कहता है अंदर जाने के लिए, और फिर कुछ नाजी सोल्जर आते हैं जहां एक कर्नल हैंस आता है और लेपेटाइट से हाथ मिलाकर उसके साथ उसके घर में चलकर बात करने के लिए कहता है। और जब वो अंदर आता है जहां लेपेटाइट की तीनों बेटियां रहती हैं, वो उनसे मिलकर लेपेटाइट से अकेले में बात करने के लिए कहकर उन्हें बाहर भेज देता है। और फिर वो बताता है कि वो ज्यूइश को ढूंढ ढूंढ के मारने का काम करता है और उसे एक खबर मिली है कि कुछ ज्यूइश को आप लोगों ने शरण दी है। तब पहले लेपेटाइट मना करता है, तब हैंस उसे अपना दूसरा नाम बताता है जो कि रहता है ज्यूइश हंटर। और फिर हमें देखने को मिलता है सच में वो जहाँ बैठे रहते हैं वहीं अंदर के फ्लोर में कुछ ज्यूइश छुपे रहते हैं। वो उसे दोबारा एग्जैक्ट बुलवाता है और इस बार लेपेटाइट कबूल कर लेता है मजबूरी में। और यहाँ एक ट्विस्ट रहता है कि दोनों इंग्लिश में बात करते हैं और फिर फ्रेंच में बात कर एक्टिंग करते हैं। और फिर हैंस ये दिखा रहा होता है कि वो जा रहा है और लेपेटाइट की तीनों बेटियां अंदर आ रही हैं, पर रहते हैं तीन सोल्जर उसके, और फिर उसके इशारे पे वो गोली चला देते हैं। पर एक लड़की उस ज्यूइश फैमिली से जो उनसे बचकर भाग निकलती है उसका नाम सुसाना रहता है। और ये देख हैंस बाहर तो आता है पर उसे गोली नहीं मारता है और वो भाग निकलती है। उसके बाद चैप्टर टू स्टार्ट होता है और लेफ्टिनेंट एल्डो रेन को दिखाया जाता है जो कि एक आठ जूइश लोगों की स्पेशल टीम बना रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि उन्हें प्लेन के जरिए फ्रांस में एयर ड्रॉप किया जाएगा, जहां वो सब वहां के सिविलियन में घुल मिल जाएंगे और नाजी सोल्जर को मारेंगे। और कहता है कि हर एक सोल्जर से मुझे सौ सोल्जर के स्काल्प स्किन चाहिए। उसके बाद हिटलर को दिखाया जाता है जहां वो उस ग्रुप से परेशान रहता है और उन्हें पकड़ने के लिए कहता है जो अपने आप को बुलाते हैं the beer juice, और ऑर्डर देता है और सोल्जर फ्रांस में डिप्लॉय करने के लिए। उसके बाद उस ग्रुप को दिखाया जाता है जो नाजी सोल्जर को मारकर उन्हें उनके स्काल्प के स्किन ले रहे होते हैं अल्डो रेन को देने के लिए। और फिर एक सार्जेंट वार्नर को अल्डो से बात करते हुए दिखाया जाता है जहां वो अपने सोल्जर से मिलाता है। उसमें से एक ह्यूगो स्टिग्लिस रहता है जिसके किस्से बहुत मशहूर होते हैं क्योंकि इस टीम से पहले वो नाजी हंटर ही था और एक दिन वो नाजी के हाथों लग जाता है, पर वो उसे मारने के बजाय कैद कर रखते हैं। और तभी लेफ्टिनेंट एल्डो आता है और अपने आदमियों के साथ उसे अपने टीम में शामिल कर लेता है। फिर से अल्डो और वार्नर को दिखाया जाता है जहां अल्डो उसे आगे के रोड के मुताबिक कहां जर्मन सोल्जर छिपे हैं उसे बताने के लिए कहता है, पर वो मना कर देता है। तभी एल्डो टॉनी नाम के अपने सोल्जर को बुलाता है जो एक बैट लेके आता है और उसे मारता है। तभी ये देख कुछ जर्मन सोल्जर डरे हुए होते हैं और फिर जब डॉनी एक एक कर उन्हें मार रहा होता है तभी वो डरा हुआ सोल्जर डर के मारे अर्लो को जर्मन सोल्जर की पोजीशन बताने के लिए तैयार हो जाता है और अर्लो अपने एक सोल्जर की मदद से उसे पूछता है कि वो कहाँ है और क्या आर्टिलरी यूज कर रहे हैं। उसके बाद उसे हिटलर के पास दिखाया जाता है जहाँ हिटलर को वो सब ये बात बता रहा होता है और तभी हिटलर उसे पूछता है क्या उन्होंने तुम्हें छोड़ दिया और कुछ नहीं किया। तब वो कहता है हाँ किया है और अपना सर पे बना वो नाजी सिंबल दिखाता है। उसके बाद चैप्टर थर्ड स्टार्ट होता है जहां सुसाना को दिखाया जाता है एक सिनेमा हॉल में काम करते हुए और जब तक चार साल हो चुके होते हैं जब उसके फैमिली को मारा गया था, जहां वो नाम बदल कर काम कर रही होती है। तभी एक जर्मन सोल्जर उसे मिलता है और उसे प्रेस करने की कोशिश करता है पर वो नहीं जानता है कि वो जूइश है और नाम बदल कर वहां रह रही होती है। जब वो उससे उसका नाम पूछता है तो वो अपना पेपर दिखाती है और फिर चली जाती है। और फिर अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां सुसाना बुक पढ़ रही होती है और वो सोल्जर जिसका नाम फ्रेडरिक रहता है वो उसे मिलने आता है किसी बहाने और उसे दोस्ती करने का पूछता है पर सुसाना इंटरेस्ट नहीं दिखाती है। तब वैसे ही एक नाजी सोल्जर आता है और उसे मिलता है और वो उसे रैंक में बड़ा होने के कारण उसे फ्रेडरिक सैल्यूट करता है और जब वो ऑफिसर चला जाता है तब फ्रेडरिक सुसाना से बात स्टार्ट करता है। तभी कुछ और लोग आ जाते हैं जहां सुसाना थोड़ा उस पर ध्यान तो देती है पर वो जर्मन सोल्जर होने के कारण उसे ज्यादा भाव नहीं देती और चली जाती है। और उसके बाद सुसाना को अपनी सिनेमा घर के लिए तैयारी करते हुए दिखाया जाता है जहां कुछ सोल्जर आके उसे बुलाते हैं और उसे गाड़ी में बैठने को कहते हैं और वो उनकी गाड़ी में बैठकर एक पार्टी में पहुंचती है जहां फ्रेडरिक भी रहता है और तभी उसे पता चलता है कि उसने ही उसे बुलवाया है और फ्रेडरिक को सुसाना से एक काम रहता है और वो अपने मिनिस्टर ऑफ प्रोपोगंडा से मिलवाता है जिसका नाम जोसेफ रहता है। और तभी उसे पता चलता है कि वो सब उसके सिनेमा हॉल यानी थिएटर में अपना सेलिब्रेशन करना चाहते हैं, जहां वो मिनिस्टर उसे कंफर्म करने के लिए पहले कहता है वो उसके सिनेमा हॉल में एक MOVIE देखेगा और तब वो हाँ या ना कहेगा। उसके बाद जब वो जा रहे होते हैं तभी एक आदमी आके रोक लेता है सुसैना को और वो चले जाते हैं और जो आदमी उसे रोकता है वो और कोई नहीं कर्नल हैंस रहता है और तभी वो उसे कुछ सवाल पूछता है अपने शक पर और सब ठीक लगने पर भी वो एक सवाल और करता है उसके हेल्पर के बारे में जो कि ब्लैक होता है और वो उसे उस इवेंट में नहीं देखना चाहता है उस दिन और सुसैना को कहता है उसे प्रोजेक्टर हैंडल करने के लिए और फिर उसे ओके करवा के वहां से चला जाता है।
उसके जाते ही सुसैना चैन की सांस लेती है और रोने लगती है अपने फैमिली के साथ हुए अत्याचार को सोच के और हंस ने जो किया था। उसके बाद जर्मन्स को सुसैना के थिएटर में सब देखते हुए दिखाया जाता है, जहां सब ओके होने के बाद जब वो चले जाते हैं और सुसैना बाहर से अंदर आती है और उसके और उसके हेल्पर में बात होती है कि उन्हें वो थिएटर जलाना होगा उस दिन, और वो प्लान करने लगते हैं कि अभी थिएटर में लगभग MOVIE के 300 से ज्यादा फिल्म रील है और वो 3 गुना ज्यादा जल्दी चल सकता है। फिर सीन शिफ्ट होके आर्ची हिकॉक नाम के आदमी को अंदर आते हुए दिखाया जाता है, जहां उसे उसके जनरल एक काम देते हैं उन जर्मन्स को उस थिएटर में मारने का, और वो उसे खुशी-खुशी उस काम को अपना लेता है। और फिर वो उसे एक हैमर्स मार्क नाम के स्पाई के बारे में बताते हैं जो कि एक लड़की होती है और वो उसकी वहां मदद करेगी। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और नेडाइन विलेज का सीन दिखाया जाता है, जहां एल्डो अपने साथियों के साथ दिखता है और हिकॉक्स भी वहीं रहता है, जहां वो सब जर्मन सोल्जर के ड्रेस पहने किसी का वेट कर रहे होते हैं। तभी एक लेडी को दिखाया जाता है जो एक स्पाई होती है और ये वही लेडी रहती है हैमर्स मार्क, और वो जर्मन्स के बीच में रह के गेम खेल रही होती है और जो MOVIE जर्मन्स बना रहे होते हैं उसकी स्टार भी रहती है। तभी हिकॉक हैमर्स मार्क के पास आता है और उससे सारे डिटेल ले रहा होता है। तभी मेजर हेलस्ट्रॉम नाम के जर्मन सोल्जर को दिखाया जाता है, जहां वो साइड में बैठकर ड्रिंक कर रहा होता है। वो उठकर वहां बज रहे म्यूजिक को बंद करता है और हिकॉक के पास बैठता है और उसे सवाल पूछने लगता है कि वो यहाँ क्या कर रहा है, उसे यहाँ फ्रांस में नहीं होना चाहिए। उसके बाद उसे हिकॉक्स पे शक रहता है और तभी गन तान हिकॉक्स को कहता है और फिर हिकॉक्स भी उससे कहता है मैंने शुरू से ही तुम्हारे ऊपर गन तान रखा है। और फिर फायरिंग स्टार्ट हो जाती है और चारों तरफ से गोली चलने लगती है और एक वेलहेम नाम के आदमी आके गोली चलाने लगता है सब पे और कह रहा होता है मुझे नहीं मरना है, मेरा अभी बच्चा जन्म लिया है और मैं यहाँ सेलिब्रेट करने आया था। तभी वो पूछता है तुम किसकी साइड हो। तब जो अमेरिकन सोल्जर रहता है वो कहता है कि वो अमेरिकन है और तभी अल्डो पूछता है जो कि छुपा हुआ होता है और कहता है मेरे साइड बचा है कोई। तभी हैमर्सबर्ग कहती है मैं अभी जिंदा हूँ और तभी अल्डो उससे निगोशिएट करता है और वेलहेम अपना गन नीचे रख देता है और उसके बाद हैमर्समार्क को अपना ट्रीटमेंट करवाते हुए दिखाया जाता है, जहां अल्डो आता है और डॉक्टर को साइड कर हैमर्समार्क से पूछता है तुम्हें पता है क्या हुआ है, मेरे 3 साथी मारे गए हैं और कहता है ऐसा क्या हुआ था कि वो पहचान गए। तभी हैमर्समार्क बताती है कि तुम्हारे जो नए साथी थे उन्होंने 3 ग्लास ऑर्डर किए इस तरह अपनी उंगली दिखाकर, और जर्मन 3 ग्लास इस तरह ऑर्डर करते हैं।
और ये भी पता चलता है कि हिटलर भी उस इवेंट में आने वाला है। फिर एल्डो ये समझने के बाद हैमर्स मार्क से कहता है उसे और उसके आदमियों को उस इवेंट में ले जाने के लिए, पर वो कहती है मैं इस गोली लगले के साथ नहीं जा सकती हूँ, तुम कैसे जाओगे। और फिर पूछती है क्या तुम अमेरिकन इंग्लिश बोलने के अलावा कुछ और लैंग्वेज आता है। तो एल्डो कहता है हाँ इटालियन। तो हैमर्स मार्क कहती है ये थोड़ा ठीक है, जर्मन इटालियन में थोड़े कच्चे होते हैं। और फिर तय होता है कि वो उन्हें ले जाएगी अगर ये ले जाने लायक हो जाए तो। एल्डो कहता है ये डॉक्टर सब संभाल लेगा। और फिर सीन शिफ्ट होता है, तभी दूसरी ओर हैंस को उस इंसिडेंट वाले जगह का जांच करते हुए दिखाया जाता है जहां उसे हैमर्स मार्क के सैंडल मिलते हैं और उसके लिखे नोट्स जो उसने हिकॉक्स को दिए थे। और फिर चैप्टर फाइव स्टार्ट होता है जहां सोसाना को अपने थिएटर को जलाने के लिए तैयारी करते हुए दिखाया जाता है और एक मैसेज वीडियो भी रिकॉर्ड करती है जो MOVIE के लास्ट में चलाया जाएगा। और फिर उसे तैयार होकर बाहर मेन हॉल में आते हुए दिखाया जाता है और सीढ़ियों से उतरकर सबसे मिलते हुए तभी वहीं हैंस को भी दिखाया जाता है जिसकी नजर हैमर्स मार्क पे पड़ने पर वो उसके पास जाता है और उसे हाय हेलो कर उसके लेग के बारे में पूछता है। तो हैमर्स मार्क उसे झूठ बोलती है तो वो उसके झूठ को पकड़ लेता है। और फिर एल्डो और उसके साथी जो हैमर्स मार्क के साथ में ही रहते हैं उनके बारे में भी पूछता है तो बताती है कि वो इटालियन है और जर्मन नहीं जानते हैं और उसके दोस्त हैं। तभी हैंस इटालियन बोल कंफर्म कर रहा होता है और जब एल्डो ज्यादा कुछ नहीं बोल पा रहा होता है तभी वो सब समझ जाता है। और इस बीच एल्डो अपने साथियों को ऑडिटोरियम में भेज देता है MOVIE देखने के लिए, जहां वो अंदर जा रहे हैं वहां दूसरी ओर सोसाना को भी अंदर जाते हुए दिखाया जाता है। और जब अपने हेल्पर के पास पहुंचती है जहां वो कहता है सोसाना से कि मैसेज वाला वीडियो फोर्थ रील में है। और जब जर्मन ऑडिटोरियम में जाने लगते हैं तो मार्शल जो कि उसका हेल्पर रहता है वो कहता है हमें डोर पहले लॉक करना होगा। और तभी हैंस को हैमर्स मार्क को अपने साथ ले जाते हुए दिखाया जाता है जहां एल्डो वहीं खड़ा रहता है। और फिर हैंस हैमर्स मार्क को अंदर ले जाके उसके एक लेग के साइज को मेजर करता है वहीं मिले सैंडल से जो इंसिडेंट में उसे मिला था और कंफर्म कर लेता है कि हैमर्स मार्क इंसिडेंट के वक्त वहीं थी। और फिर जब ये कंफर्म हो जाता है तो हैमर्स मार्क कहती है अब तुम क्या करोगे, और तभी हैंस उसे मार डालता है और एक कॉल कर कहता है वो जो व्हाइट ड्रेस में आदमी है उसे पकड़ लो। फिर कुछ लोग अल्डो को पकड़ कर ले जाते हैं और एक ट्रक में बैठा देते हैं जहां उसका एक साथी और होता है। और एक जगह पहुंचकर जर्मन अल्डो को एक जगह ले जाके बैठाते हैं जहां हैंस भी रहता है और अल्डो से कहता है मेरे सामने जो फोन है इससे मुझे एक कॉल करने की देर है और तुम्हारे साथी जो अंदर ऑडिटोरियम में बैठे हैं बॉम्ब के साथ पकड़ लिए जाएंगे और अगर मैं चाहूँ तो तुम्हारा मिशन सक्सेस भी हो सकता है। तभी एल्डो कहता है कैसे, तो हैंस कुछ कंडीशन रखता है कि उसे उसकी हायर रैंक से बात करवाए। तभी सीन शिफ्ट होता है और जर्मन MOVie चलते हुए दिखाया जाता है जहां डॉनी बाहर आता है और कंफर्म करता है हिटलर आया है कि नहीं, और कंफर्म होने के बाद वो वापस आके अपने साथी को बुलाता है और दोनों वहां से निकल कर ऊपर की ओर जाते हैं। फिर सोसाना का जो हेल्पर रहता है मार्शल, वो निकल कर सारे डोर लॉक कर देता है और बाहर से अंदर स्क्रीन के पीछे जाके खड़ा हो जाता है। और दूसरी ओर हैंस अपनी डिमांड बता रहा होता है यूएसए ऑफिशियल से, और फिर फ्रेडरिक जो एक्टर होता है उस MOVie का, वो अपने प्लेस से उठकर सोसाना के पास जाता है और उसे बात करने की कोशिश करता है, पर वो मना करती है। और फिर वो अंदर आता है और उसे कहने लगता है कि वो उसे पसंद करता है और उसे हमेशा अच्छे से बात किया करता है, पर वो उसे हमेशा इग्नोर कर देती है और उसके साथ वो रिलेशनशिप चाहता है। तभी सोसाना उसे कहती है डोर बंद करो, और उसे लगता है कि वो उसके साथ इंटीमेट होना चाहती है। और जब वो डोर लॉक करने जाता है तो सोसाना अपने गन लेके उसे गोली मार देती है और जब वो समझती है कि वो मर गया और जब चेक करने जाती है तो वैसे ही वो भी उसे मुड़कर उसे गोली मार देता है और दोनों वहीं मर जाते हैं। उसके बाद डॉनी और उसके साथी को प्लान के हिसाब से अपने हाथ में गन सेट कर एक वेटर बन के गार्ड के पास जाते हुए दिखाया जाता है और दोनों मौका मिलते ही वहां खड़े गार्ड को मार देते हैं। और तभी वैसे ही सोसाना का मैसेज स्टार्ट हो जाता है जहां वो जर्मन्स को कह रही होती है हम तुम्हें डेयर करते हैं और ये जूइस पे हुए अत्याचारों का बदला है, और फायर स्टार्ट करने को कहती है वीडियो में। और मार्शल जो कि स्मोक कर रहा होता है स्क्रीन के पीछे, वो अपने सिगरेट वहां पड़े रील पे फेंकता है और अचानक से सब जलने लगता है, जहां हिटलर भी ये सब देख रहा होता है। और जब हिटलर भागना चाहता है तो वैसे ही डॉनी अपने साथी के साथ अंदर आके अंधाधुंध गोली चलाने लगता है और हिटलर को वहीं भून देता है गोलियों से। और जो ऑडियंस रहती है वो भी आग को देखकर भागने की कोशिश करती है पर भाग नहीं पाती है और डॉनी गोली सब पे चलाए जा रहा होता है और दोबारा से हिटलर को मारता है और बॉम्ब जो उन लोगों ने सेट किया था वो भी ब्लास्ट करता है और पूरा थिएटर उड़ जाता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होके एल्डो के पास दिखाया जाता है जहां शर्त के अनुसार हैंस उन्हें यूएसए अलाइड बॉर्डर के पास जाके खोलता है और अपने आप को उनके हवाले कर देता है। पर एल्डो हैंस के आदमी को मार के कहता है अपने आदमियों से कि इसके स्काल्प ले लो। और तभी जब हैंस कहता है मैंने डील की है इसके लिए, तब एल्डो कहता है तुम्हें लाने की बात ही इसे नहीं, और ये भी कहता है तुम्हें कैसे ऐसे जाने देंगे, और हंसते हुए नाजी का निशान उसके माथे पे बनाता है और इसी के साथ MOVIE का the end हो जाता है।